ग्रहण, आज हम बात करेंगे ग्रहण के ऊपर। चाहे सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, ग्रहण के दौरान हर किसी ने ये बातें सुनी होंगी कि ग्रहण लगने से पहले आपको भोजन कर लेना चाहिए, ग्रहण लगने के बाद आपको नहाना चाहिए, ग्रहण के दौरान आपको धारदार चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ग्रहण लगने के दौरान आपको घर के अंदर रहना चाहिए, साथ ही आपके शरीर के कोई भी अंग मुड़े हुए ना हों। इसी के साथ आपको कोई भी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए ग्रहण के दौरान। अक्सर ये चीज़ें प्रेग्नेंट लेडी से कही जाती हैं, साथ ही छोटे बच्चे और बुज़ुर्गों से ये चीज़ें कही जाती हैं ग्रहण के दौरान। क्या आप जानते हैं जब भी चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण होता है तो हमारी पृथ्वी पर रेडिएशन वेव्स बहुत अधिक मात्रा में फैल जाती हैं, जिसकी वजह से आपसे ये सारी चीज़ें कही जाती हैं। तो जानते हैं इन चीज़ों में कितनी सच्चाई होती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Baby Care family पर। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप करें एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप गर्भवती महिला हैं तो ग्रहण के दौरान आप बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाती होंगी, क्योंकि अक्सर प्रेग्नेंट लेडीज़ को ग्रहण के दौरान घर के अंदर रहने को कहा जाता है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर ग्रहण के दौरान महिलाएं कुछ गलती करती हैं तो उसका असर शिशु पर पड़ता है, जिसकी वजह से महिलाएं बहुत अधिक डरती हैं। मगर अगर आप देखें तो साइंटिफिकली ग्रहण के दौरान रेडिएशन वेव्स फैलती हैं, जिसकी वजह से गर्भ में पल रहे शिशु को और गर्भवती महिला दोनों को ही खतरा होता है। गर्भवती महिला का इम्यून सिस्टम यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम होती है, जिसकी वजह से उन पर इसका बहुत अधिक असर हो सकता है। इसलिए आपने देखा होगा कि जब भी ग्रहण होता है तो गर्भवती महिलाओं को बोला जाता है कि उन्हें घर के अंदर रहना चाहिए, साथ ही ग्रहण लगने से पहले उन्हें भोजन कर लेना चाहिए और ग्रहण ख़त्म होने के बाद उन्हें स्नान कर लेना चाहिए और ग्रहण के दौरान उन्हें कमरे के अंदर बंद रहना चाहिए और उनके शरीर का कोई भी अंग मुड़ा हुआ नहीं रहना चाहिए। इसी के साथ अपने पानी में या अपने खाने की चीज़ों पर तुलसी का पत्ता रख लेना चाहिए। ऐसा करने से जो रेडिएशन वेव होती हैं इनका असर कम हो जाता है। साथ ही अगर गर्भावस्था के दौरान आप कुछ ऐसी पोजीशन में बैठे हैं जिसमें आपके शरीर के अंग मुड़ रहे होते हैं तो कहा जाता है इसका असर गर्भ में पल रहे शिशु पर होता है। शिशु के जो शारीरिक अंग होते हैं उन पर होता है, उसके विकास पर होता है। इसलिए गर्भवती महिला के लिए ग्रहण बहुत अधिक महत्वपूर्ण होता है। तो अब बात करते हैं जो 8 अप्रैल को साल का पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है उसमें आपको क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए। जो पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है वो लगेगा आपके रात के नौ बज के बारह मिनट से लेके रात के दो बज के बाईस मिनट तक। मगर ये जो सूर्य ग्रहण है वो भारत में नहीं दिखेगा, इसलिए इस सूर्य ग्रहण का कोई भी प्रभाव भारत में नहीं पड़ेगा। तो गर्भवती महिलाएं जब भी ग्रहण हो, चाहे वो सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, उनको सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है कि ग्रहण के दौरान उन्हें टेक्नोलॉजी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना, ना उन्हें फ़ोन का इस्तेमाल करना है, ना उन्हें टीवी का इस्तेमाल करना है। उन्हें कमरे में आराम से बैठना है या टहलना है। साथ ही उन्हें सोना भी नहीं चाहिए, धारदार जो औजार होते हैं उनका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, कपड़े नहीं धोने चाहिए, घर का कोई भी काम नहीं करना चाहिए। इसी के साथ ग्रहण के दौरान आपको खाना नहीं खाना है और ग्रहण खत्म होने के बाद आपको स्नान ज़रूर करना है। पूरे ग्रहण के दौरान आपको कमरे के अंदर ही बंद रहना चाहिए, आपको बाहर खुले में बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। हो सके तो तुलसी या जो एलोवेरा होता है उसको अपने आसपास रखना चाहिए, क्योंकि तुलसी और एलोवेरा का काम होता है कि जो हमारे आसपास रेडिएशन वेव्स होती हैं इनका असर को कम करती हैं। साथ ही ग्रहण के दौरान आपको डरना नहीं चाहिए, घबराना नहीं चाहिए और आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपके घर में पल रहे शिशु पर वही असर होगा जो असर आप पर होगा। इसीलिए आपको ग्रहण से डरना नहीं, कमरे में बंद रहना है और जितनी चीज़ें बताई हैं उन पर ध्यान देना है। इससे जुड़ा कोई भी सवाल या सुझाव हो तो Please comment करके ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो Please इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। अगर आप हमें Facebook या यूट्यूब पर पहली बार देख रहे हैं तो Please हमें फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि प्रेगनेंसी और पेरेंटिंग से जुड़ी ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलती रहें। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।